यहां पे चोटा सा टॉपिक और करवाने हैं बहुत ली डिफिकल्ट है फिनाशल मैनेजमेंट में जो डिफिरेंस करता है ICER और DSER पहले हम समझ लेते हैं ICER स्टांड्स फॉर इंटरस्ट कवरेज रेशियो क्या ICER क्या चीज के लिफिकल्ट करता है जो मेरा ICER है इस स्टांड्स फॉर इंटरस्ट कवरेज रेशियो यह कहीना करता है मेरा इंटरस्ट कवरेज रेशियो के लिए बताता है कि EBIT अपन इंटरस्ट फॉर एक फॉर्म है जिसकी EBIT है 100 ठीक है और दूसरे की भी लख लेते है EBIT 100 फॉर्म A एंट फॉर्म B अब फॉर्म A का इंटरस्ट एक्सपेंस है सिफ 10 और इसका है 50 तो गाईज अगर 100 बाई 10 ICER रेशियो क्या बताता है आप में कितनी शमता है आप कितनी बार अपने फॉर्म का इंटरस्ट भरने की कैपेसिटी रखते हो तो यहाँ पे A का आंसर आता है गाईज 10 टाइम्स और B का आंसर आता है टू टाइम्स तो यहाँ पे हमारी बात वी कि जितना आप कितनी बार दे पारो 10 टाइम्स तो गैस अब एक चीज समझना अगर एक फॉर्म दस बार इंटरस्ट देने की शमता रखती मतलब समझना उस कितना पैसा है बोले मैं 10 तू अभी आ एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चान नहीं दस पैसा ले जा जितना ज़ादा आई सीयार स्ट्रॉंग होता है अगर हम फिनाइश वोल की बात करें तो ऐसा समझा जाता है कि कंपनी के फिनांशेल उतने ही जादा स्ट्रॉंग है मतब फिनाशल कंपनी स्ट्रॉंग है वो इंटरस्ट दे पारी आर्राम से तो इस तरीके की company को debt prefer करना चाहिए जब जब एक company का ICR बहुत ज्यादा high होता है जिसका formula EBIT of interest उसको debt prefer करना चाहिए higher ICR higher ICR हमेशे हम क्या prefer करेंगे चितना ज्यादा ICR होगा हम prefer करेंगे कहीं ना कहीं debt ठेक है higher ICR refers to higher debt ठेक है so guys interest coverage ratio refers to number of times earning before interest and tax covers the interest obligation आप कितनी बार interest भणने की शमता रख सकते हो the higher the ratio lower की भाई risk कम है आप 10 बार interest की जगा 9 बार हो जाएगा 8 बार हो जाएगा 7 बार हो जाएगा इतना तो कमा ही लोगे कि कम से कम एक बार interest दे सके तो जितना जादा ICR high है उतना कम risk है और कम risk है तो भईया debt ले लो जिंदिगी का simple उसल अगर आपके business में risk कम है तो हमें debt prefer कर लेना चाहिए तो ये था हमारा first formula ICR अब ICR से एक बड़ा formula है जिसका नाम है DSCR ICR क्या बोलता है कि भाई साब तुम्हारी interest बनने की शमता कितनी है पर क्या जीवन में हर साल सिर्फ interest पे interest इंटरस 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 देंगे ना मनना ना हमें इस interest का हमें हमारे fixed application का principal amount भी तो चुका ना पड़ सकता है क्या पता किसी वर्ष कारण वर्ष company बंध हो जाए या कुछ भी हो जाए मुझे मेरे सारे के सारे जिनसे पैसा उधार पे लिया है सब के साथ एक साथ आके बोल दे अभी के अभी मेरा पैसा पूरा लटाओ अभी के अभी मेरे जो भी पैसा है मेरा जो भी फंड है पूरा का पूरा पैसा मेरा लटा तो तब क्या कर लोगे तो DSCR बात करता है कि interest के साथ साथ तुम में कितनी शमता है कि तुम principal obligation भी चुका पा रहे हो थे cash profit generated by विट टर er टोटल कैस्तों तो गाइस अपने बिजन से कितना पैसा कम है अब इसका मीच छोटा सा में इसका मैं छोटा सा लॉजिक बाताव है आप लोगों को भींती टॉडि कुडि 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 । अशी्ट चलो जा cute also मैं आपको इधर ही लिख देता हूँ EBIT में से हमने interest minus किया तो मुझे मिलता है EBT, इस में से जब मैं tax minus करता हूँ तो मुझे मिलता है earning after tax, यह earning after tax available है मेरे पास, तो यह earning after tax, अब यह जो खर्चे है ना, यह मेरे business के खर्चे तो है, ठीक है, अब interest अगर मुझे नीचे चुकान पे लिया है, उनको देने के लिए क्या-क्या पैसा है, तो profit after tax, depreciation, depreciation को क्यों किनता है, विकॉस एक यह ऐसा खर्चा है, depreciation non-cash expense, यह ऐसे खर्चे है, जो खर्चे तो है, बट इसमें actual में पैह बार नहीं जा रहे, पैसा कुछ नहीं जाता, तो depreciation एक तरीके का non-cash expense, expense है बट पैसा नहीं गया, तो तना पैसा और है, अब interest हो में फिर से जोड रहा हूं, क्योंकि भाई मैंने interest अभी interest नीचे भी गिन रहा हूं, तो उपर भी गिनने की जरुद है, अब guys मुझे देना क्या क्या है, अगर profit हुआ है, तो preference dividend को देना जरूर है, अगर interest तो हो या ना interest और repayment, repayment में आपका debt भी हो सकता है, preference भी हो सकता है, जो भी है, principal amount, तो DSCR क्या बात करता है guys, ICR के, आप interest के साथ साथ principal amount कितनी बार भर सकते हो, same ratio, higher the DSCR, जितना जादा DSCR strong होगा, उतना जादा हम debt prefer करेंगे, और जितना जादा DSCR कम होगा, उतना कम हम debt prefer करेंगे, same ratio, but एक चीज़ याद रखना, exam में कि कौन सा concept wider है, यह एक ऐसा question है, जो exam में बार बार पूछा दाता है कि कौन सा concept wider है, तो एक चीज़ याद रखना कि DSCR is a wider concept, क्योंकि इसमें guys, interest plus principal obligation दोनों cover होता है, और वहाही मेरे ICR में क्या cover होता है, सिर्फ और सिर्फ interest coverage, तो guys, which one, किसका wider, किसका broader scope है, DSCR, फिर से बता रहा हूँ, ICR covers only the interest part and DSR complete the principal as well as the interest, यह समझ नहीं है तो ठीक है, बट कोई दिक्कत नहीं, समझ लेना, इसमें हम वो सारी चीज़े लेते हैं, जो हमारे non principal, जिन से हमें उधार ले, उनको देने के लिए क्या-क्या पैसा है, और नीचा हमें क्या